का आज क्या पढ़ेंगे? इतिहास के बारे में। क्या है? इतिहास, हिस्ट्री। टारगेट कितना करेंगे? एट्टी टू नाइन्टी परसेंट। जो आपका जो एग्जाम में है ना, 2023 का जो एग्जाम है बोर्ड एग्जाम, उसमें कितना टारगेट करेगा? जो भी क्वेश्चन पड़ेगा उसमें कितना टारगेट करेगा? एट्टी टू नाइन्टी परसेंट आपका क्वेश्चन टारगेट कर जाएगा। किससे? इतिहास से। क्या है? बोर्ड एग्जाम। क्या? 2023 board exam, most VVI question 2023। तो चलिए पहला क्वेश्चन क्या है हम लोग का? पहला क्वेश्चन है खूनी रविवार क्या है? क्या है खूनी रविवार? आपका आंसर जाएगा 1905 ईस्वी में रूस और जापान के बीच युद्ध हुआ, जिसमें रूस की बुरी तरह से पराजय हुई। इस पराजय से रूस की आर्थिक हालात खराब हो गया और रूस में क्रांति हो गई। लोगों के पास खाने के लिए कुछ नहीं था। क्या था? लोगों के पास खाने के लिए कुछ नहीं था। 1905 ईस्वी में लोगों के एक समूह ने रोटी दो रोटी दो नारे के साथ सड़क पर प्रदर्शन करते हुए सेंट पीटर्सबर्ग स्थित महल की ओर जा रहे थे। जार की सेना, क्या जाएगा? जार की सेना ने इन निहत्थे लोगों पर गोलियां बरसाई, जिसमें हजारों लोग मारे गए। यह घटना क्या जाएगा? यह घटना रविवार के दिन हुआ था, इसलिए इसे खूनी रविवार कहते हैं। क्या कहते हैं? खूनी। देखिए खूनी रविवार क्या था? 1905 ईस्वी में रूस और जापान के बीच युद्ध हुआ था, जिसमें रूस की बुरी तरह से पराजय हुई थी। इस पराजय में रूस की आर्थिक हालात क्या, आर्थिक स्थिति या आर्थिक हालात भी बोल सकते हैं, आर्थिक हालात खराब हो गया और रूस में क्रांति हो गई। जहाँ की आर्थिक स्थिति खराब वहाँ पर लोग क्या करते? क्रांति कर। रूस में क्रांति हो गई, क्रांति हो गई। लोगों के पास खाने के लिए कुछ नहीं था। 1905 ईस्वी के लोगों के एक समूह ने रोटी दो रोटी दो नारे के साथ सड़क पर प्रदर्शन करते हुए करते हुए सेंट पीटर्सबर्ग, कौन महल था? सेंट पीटर्सबर्ग महल स्थित महल की ओर जाने लगे। तो जाने लगे। जार की सेना ने उन निहत्थे लोगों पर गोलियां बरसाई, जिस, जिसमें हजारों लोग मारे गए। यह घटना रविवार के दिन हुआ था, इसलिए इसे खूनी रविवार भी कहते हैं। क्या सर्वहारा वर्ग किसे कहते हैं? सर्वहारा वर्ग किसे कहते हैं? समाज का ऐसा वर्ग जिसमें किसान, मजदूर, सामान्य मजदूर और आम गरीब लोग शामिल हो, उसे सर्वहारा वर्ग कहते हैं। देखिए सर्वहारा वर्ग ऐसे वर्ग कहते हो ना जिसमें ना गरीब मजदूर, सामान्य मजदूर आम गरीब लोग शामिल होता है, उसे क्या कहते हैं? सर्वहारा वर्ग। तो ये बोला कि समाज का ऐसा वर्ग जिसमें किसान, मजदूर, सामान्य मजदूर और आम गरीब लोग शामिल हो, उसे सर्वहारा वर्ग कहते हैं। अगला क्या है आपका? अक्टूबर क्रांति। क्या जाएगा? अक्टूबर क्रांति। क्या जाएगा? अक्टूबर क्रांति क्या है? 7 नवंबर 1917 ईस्वी में बोल्शेविकों ने पेट्रोग्राड के पेट्रोग्राड के रेलवे स्टेशन, बैंक, डाकघर, कचहरी, टेलीफोन टेलीफोन केंद्र तथा अन्य सरकारी भवनों पर अधिकार कर लिया। केरेंस्की रूस छोड़ के छोड़ के भाग गया गया और शासन की भागडोर बोल्शेविकों को हाथों में आ गया, जिसका अध्यक्ष लेनिन को बनाया गया। इस घटना को बोल्शेविक क्रांति या अक्टूबर क्रांति कहते हैं।
आपका बोला है कि पूंजीवाद क्या क्या है? पूंजीवाद क्या है? तो पूंजीवाद एक ऐसी व्यवस्था है जिसके अंतर्गत उत्पादनों का सभी साधनों पर कारखानों मालिक तथा पूंजीपतियों का अधिकार हो, जिसमें सरकार का कोई आक्षेप न हो। इसे क्या कहते हैं? पूंजीवाद कहते हैं। देखिए, पूंजीवाद एक ऐसी व्यवस्था है जिसके अंतर्गत उत्पादनों का सभी साधनों पर किसका अधिकार हो? कारखाना मालिक और पूंजीपतियों का अधिकार हो, जिसमें सरकार का कोई हस्तक्षेप न हो। क्या दांडी यात्रा का क्या उद्देश्य था? क्या है दांडी यात्रा का क्या उद्देश्य था? दांडी यात्रा का उद्देश्य यह था कि समुद्र तट पर पहुंचकर समुद्र के पानी से नमक बनाकर नमक कानून का उल्लंघन कर सरकार को यह बताना था कि नमक पर कर बढ़ाना अनुचित फैसला है। साथ ही यह सरकार के खिलाफ असविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत है, शुरुआत का संकेत भी देना था। देखिए, दांडी यात्रा का क्या उद्देश्य था? दांडी दांडी यात्रा का उद्देश्य यह था कि समुद्र तट पर पहुंचकर समुद्र के पानी से नमक बनाकर नमक कानून का उल्लंघन कर सरकार को यह बताना था कि नमक पर कर बढ़ाना अनुचित फैसला है। साथ ही यह सरकार के खिलाफ सविनय अवज्ञा आंदोलन के शुरुआत का संकेत भी देना था। है जालियाँवाला बाग हत्याकांड के विषय में वर्णन क्या करना है? जालियाँवाला बाग हत्याकांड के विषय में वर्णन करना है। चलिए, तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में ईस्वी को जालियाँवाला बाग हत्याकांड हुआ था। कब हुआ था? देखिए, जालियाँवाला बाग हत्या तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी को हुआ था। उस दिन अमृतसर कहाँ था? उस दिन अमृतसर के जालियाँवाला बाग में बैसाखी मेला लगा था। कौन मेला लगा था? उस दिन अमृतसर के जालियाँवाला बाग में बैसाखी मेला लगा था। गांव के लोग मेला में शिरकत करने के लिए आए थे और कुछ लोग पुलिस की दमनकारी नीतियों का विरोध कर रहे थे। विरोध सभा के कार्रवाई के बीच ही अमृतसर क्या जगह? विरोध सभा के कार्रवाई के बीच ही अमृतसर क्या जगह? अमृतसर के कमांडर अमृतसर के कमांडर जनरल डायर वहां पहुंचा और प्रवेश द्वार बंद, जो प्रवेश द्वार था ना, जो रास्ता आने जाने का, तो उसको क्या कर दिया? बंद। प्रवेश द्वार बंद कर निहत्थों भीड़ पर अंधाधुंध गोलियां चलवा दी। इस हत्याकांड में इस हत्याकांड में तीन सौ उनासी लोग लोग मारे गए तथा करीब बारह सौ लोग घायल हुए थे। मतलब जलियांवाला हाँ, क्या था? जालियाँवाला बाग हत्याकांड में क्या हुआ था? वहाँ ना कौन मेला? बैसाखी मेला लगा था। बैसाखी मेला में क्या सभी लोग शिरकत करने के लिए, जिसमें कुछ लोग ना क्या करते, पुलिस के दमनकारी नीतियों का विरोध कर रहे थे। विरोध सभा के कार्रवाई के बीच ही ना अमृतसर के कमांडर कौन था? जनरल डायर। कौन था? जनरल डायर वहाँ पहुंचकर प्रवेश द्वार को बंद करा। उन निहत्थे भीड़ पर ना क्या कर, जो निहत्थे लोग थे ना, उन निहत्थे भीड़ पर क्या अंधाधुंध गोलियां चलवा दी। इसमें ना इस हत्याकांड में क्या हो गया? तीन सौ उनासी लोग मारे गए थे तथा करीब बारह सौ लोग घायल हुए थे।
है। असहयोग आंदोलन प्रथम जन आंदोलन था कैसे? तो बोला उन्नीस सौ बीस ईस्वी में गांधी जी के नेतृत्व में चलाया गया असहयोग आंदोलन इस मायने में प्रथम जन आंदोलन था कि इसमें समाज के सभी वर्गों के लोग जैसे गरीब, अमीर, किसान, छात्र एवं महिलाएं भी शामिल हुई और सरकारी भवनों, सरकारी नौकरी, स्कूल, कॉलेज एवं विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार किया गया। जनता ने अपने अपने स्तर अनुरूप इन आंदोलन में योगदान क्या है योगदान दिया और असहयोग आंदोलन को प्रथम जन आंदोलन का रूप प्रदान किया। देखिए असहयोग आंदोलन प्रथम जन इसलिए कहा क्योंकि ना उन्नीस सौ बीस में गांधी जी के नेतृत्व में चलाया गया असहयोग आंदोलन इस मायने में प्रथम जन आंदोलन था कि इसमें ना समाज के सभी वर्ग के लोग जैसे क्या हो जाएगा, गरीब हो जाएगा, अमीर, किसान, मजदूर, छात्र, महिलाएं सभी क्या शामिल हुए। और सरकारी भवन, सरकारी नौकरियां, स्कूल, कॉलेज एवं विदेशी वस्तुओं का जो लोगों ने क्या किया, सरकारी नौकरियां, सरकारी भवनों एवं स्कूल, कॉलेज एवं विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार किया, मतलब छोड़ दिया। क्या क्या सभी को छोड़ दिया। जनता ने अपने अपने स्तर अनुरूप इन आंदोलन का योगदान दिया और असहयोग आंदोलन को प्रथम जन आंदोलन का रूप प्रदान किया। क्या है, रेशम मार्ग का क्या अर्थ था? मतलब रेशम मार्ग क्या था या रेशम मार्ग का क्या अर्थ था? तो बोला रेशम मार्ग एक ऐसा मार्ग था जो एशिया के विशाल भागों को परस्पर जोड़ने के साथ ही यूरोप तथा उत्तरी अफ्रीका से जा मिलता था। मतलब एशिया रेशम मार्ग एक ऐसा मार्ग था जो एशिया के विशाल भागों से परस्पर जोड़ने के साथ ही यूरोप तथा उत्तरी अफ्रीका से जा मिलता था। इस मार्ग से अधिकांशतः रेशम का व्यापार होता था, इसलिए रेशम इसलिए इसे रेशम मार्ग कहा जाता है। मतलब इस मार्ग से अधिकांशतः किसका व्यापार होता था? रेशम का, इसलिए क्या कहा जाता है इसे रेशम मार्ग कहा जाता है। चलिए आज क्या क्वेश्चन नंबर कितना था? आठ था। तो आज क्वेश्चन कितना आठ तक ही रहने दे, इसमें कुछ क्वेश्चन बच गया जो अगले वीडियो में देखेंगे। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।